हेलो इस्टुटेंट यह अपने इंटिग्रेशन का क्यूस्चन था इसमें अब मैं को सेक स्कुएर एक्स अपॉन को सक्स की पावर इसमें अपने इंटिग्रेशन दोनों अलग अलग कर देते हैं तो जैसे मैंने बुला वह आपको भी सेकेंड उसको चूज करते हैं जिसका अपने इंटिग्रेशन एजिली करेंगे कर सकते हैं तो यहाँ पर मैंने को सेक स्कुएर एक्स को सेकंड फंक्शन कंसिडर कर लिए यह तो अब हिसमें अप्ला करते हैं फिर्स्ट फंक्शन को सक्स की होल पावर में एक पावर कम होगी means हो जाएगा 2006 next अपने पास को सक्स का differentiation क्या हो जाएगा minus sin x and second का integration हो जाएगा minus cortex dx का whole integration वो यह वाला जो minus 2005 को सक्स की whole power minus 2005 dx integration है यह as it is यहां पर आजाएगा आपने पास जैसे ही अपन यह second वाला जो integration है इसको solve करेंगे तो same to same इसमें convert हो जाएगा और यह दोनों cancel out हो जाएगे इस type के question आपने राजस्तान बोर्ड की book में भी देखे होंगे यह बहुत अच्छा question है यहां पर देखिए एक minus तो तीन और यह चा तो यह final क्या होगा वापस positive यहां पर आया integration of 2005 जो के constant है यहां पर है को सक्स की whole power minus two zero zero six यहां पर साइनक्स है जो साइन थे माइनस की वो मैंने सारे combine करके positive लगा दिया है अब जो court है अपने पास court को change करेंगे तो court को क्या लिखेंगे अपन साइन को उसमें को सक्सपॉं साइनक्स दी एक्स और यह जो second integration है मैंने बूला था आपको as it is रहेगा और यह भी cancel होने वाला है आप मैंसे case to tend मेरी बात समझ गई होंगी कि मैं क्या बूलना चाह रहा हूं को सक्स की हो़ड़ माइनस को यह जिरु जिरु फाइफ कोट एको इसमयमें dej आप यह पर देखो इंटी अफ 2 nominal 5 को सक्स की whole power minus two zero zero six है यहां पर यह sin x से sin x cancel होगी है इसकी whole power one है तो यहां पर क्या हो जाएगा course x की whole power minus two zero zero five dx और अपना जो second integration था जिसको अपन ने समाल के रख रखा था वो इससे क्या वाज़ेगा cancel out हो जाएगा and this is your required answer और दोस्तों आपको वीडियो अच्छा लगा है तो दोस्तों के साथ share कीजिए thank you very much